Hi guys, what's up? I hope you all are doing great. Mommy talkies के एक और नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो जल्दी से खुद को इंट्रोड्यूस कर देती हूँ। मेरा नाम अमृता है और मैं वीडियोस बनाती हूँ baby केयर टिप्स पे, products पे, मेरे पर्सनल वीलॉग पे। एंड आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ ब्रेस्ट पैड के बारे में, जो मुझे ऐसा पर्सनली लगता है कि एक बहुत इंपॉर्टेंट, एसेंशियल और मस्ट have product है सारे ही न्यू मॉम्स की लाइफ में। वो कैसे? डिलीवरी के तुरंत बाद मदर्स का जनरली, अ, breast milk का जो सप्लाई होता है वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, but at the same time जो बच्चे कंज्यूम करते हैं वो बहुत ही कम मात्रा में कंज्यूम करते हैं क्योंकि स्टार्टिंग में बच्चे बहुत छोटे होते हैं, उनका एपेटाइट बहुत कम होता है एंड वो इतना breast milk जो है वो कंज्यूम नहीं कर पाते। उससे होता क्या है, उसके रिजल्ट में मदर्स का जो breast milk होता है वो लीक करना शुरू कर देता है, जिसको कहते हैं breast milk leakage. वेल, कुछ मदर्स का breast milk leakage delivery के डेढ़ महीने पहले या फिर दो महीने पहले भी शुरू हो जाता है, जिसको हम कहते हैं कोलेस्ट्रॉल। सो, इस लीकेज के सिचुएशन में मदर्स के लिए काफ़ी एम्बैरेसिंग सिचुएशन हो जाता है क्योंकि बाहर ट्रैवल करना मुश्किल हो जाता है। कई बार आप देखेंगे कपड़े जो है वो पूरे गीले हो जाते हैं। ब्रेस्ट फीडिंग की जर्नी जो बहुत प्यारी होती है उसमें डिफिकल्टीज आने लगती हैं एंड चांसेस होते हैं कि जो मिल्क रेसिड्यूज मदर्स के ब्रेस्ट में रह जाए वो बच्चों में भी ट्रांसफ़र हो जाए थ्रू ब्रेस्ट फीडिंग। तो दोस्तों, इन सारे ही सिचुएशंस को अवॉइड करने के लिए जो best सोल्यूशन होता है वो होता है ब्रेस्ट पैड। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ luvlap ब्रांड के Disposable ब्रेस्ट पैड के बारे में, जो मैंने मेरी प्रेगनेंसी के दौरान इस्तेमाल किया है। वेल, ये ब्रेस्ट पैड मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। इसके पीछे रीजंस बहुत सारे हैं। सबसे पहला रीज़न है कि ये जो ब्रेस्ट पैड है वो बहुत ज़्यादा पतला है, डिज़ाइन इसका बहुत यूनिक है, Ultra Thin डिज़ाइन के साथ आता है। इसका जो फैब्रिक है वो ब्रीदेबल है एंड साथ ही साथ इसका जो कॉटन है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, बिल्कुल भी डिस्कम्फर्ट नहीं होता। रीज़न नंबर टू है कि ये जो प्रोडक्ट है वो काफ़ी अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब करता है, तो जो मिल्क की क्वांटिटी अगर हैवी भी होगी, काफ़ी हैवी फ्लो भी होगी, तो ये अपना काम अच्छी तरीके से करता है। काफ़ी Long lasting है, आप चाहें तो इसको दिन में भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसको नाइट में भी यूज़ कर सकते हैं एंड साथ ही साथ इससे लीकेज नहीं होता, जो कि इसका best पार्ट है। रीज़न नंबर थ्री है कि ये एकदम Discreet फीचर्स के साथ आता है, मतलब अगर आप इसको किसी भी कपड़े में यूज़ करेंगे तो ये दिखाई नहीं देता, I mean पता भी नहीं चलता इनफैक्ट। तो मदर्स के लिए काफ़ी, अ, कंफर्टेबल ऑप्शन है ये, I mean mothers को बिल्कुल भी डिस्कम्फर्ट नहीं होता। रीज़न नंबर फोर है कि ये बहुत ज़्यादा ट्रैवल फ्रेंडली है। वो कैसे? बहुत लाइट वेट है, जैसे कि मैंने आपको बताया पतला है। एंड इसका एक best पार्ट है कि इसमें आप जो पैकिंग देखेंगे वो हर एक इंडिविजुअल ब्रेस्ट पैड जो है वो इस तरीके की पैकेजिंग में जो है वो पैक होकर के आता है, तो आप इसको आसानी से कहीं पे भी पैक करके जो है वो ट्रैवल कर सकते हैं। एंड साथ ही साथ यहाँ पे उन्होंने हाइजीन का भी ख्याल रखा है क्योंकि ये खुला नहीं है तो इसमें कोई भी डर्ट इकट्ठा नहीं हो सकता।
एंड आप इसको आसानी से जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। रीज़न नंबर फाइव है कि ये थ्री डी स्ट्रेच एजेस के साथ आता है, जिससे होता क्या है कि किसी भी ब्रेस्ट साइज़ में आप इसको आसानी से फिट कर सकते हो या फिर यूज़ कर सकते हो। एंड साथ ही साथ इससे साइड लीकेज की जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे थम जाती है, साइड लीकेज बिल्कुल नहीं होता। रीज़न नंबर सिक्स है कि इसमें वाटर प्रूफ प्रोटेक्टिव लेयर है, जिससे होता क्या है जो ट्रैप्ड मिल्क होता है उसमें ब्लॉटिंग की चांसेस कम हो जाती हैं। रीज़न नंबर सेवन है कि ये non slippery double tape design के साथ आता है, जिससे होता क्या है आप इसको आसानी से अपने कपड़ों पे जो है वो स्टिक कर सकते हो एंड जहाँ पे भी आप जिस तरीके से भी इसको स्टिक करोगे वो आसानी से वैसे ही रहता है, हिलता नहीं है। तो मदर्स को अगेन डिस्कम्फर्ट की चांसेस जो होती हैं यहाँ पे कम हो जाती हैं। रीज़न नंबर एट है कि इसमें हनी कोम लाइनिंग है, जिससे होता क्या है Breast milk जो इसमें इकट्ठा हो जाता है वो इसको इक्वली स्प्रेड करने का काम करता है, जिससे अगेन यहाँ पे लीकेज की प्रॉब्लम जो होती है वो कम हो जाती है। Last but not the least, इसको यूज़ करना बहुत ज़्यादा आसान है। यूज़ करने के लिए आपको करना क्या है, यहाँ पे जो टेप का डिज़ाइन बना हुआ है आपको बस इस टेप को निकालना है एंड आप इसको जिस भी नर्सिंग ब्रा में यूज़ करना चाहें आप इसको आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड इस्तेमाल करने के बाद जब ये एक बार फुल हो जाए तो आप इसको आसानी से डिस्पोज कर दीजिए। ये थ्री डिफरेंट सेट्स में अवेलेबल है, 24 के सेट में आता है, 36 के सेट में आता है एंड 48 के सेट में आता है।
वेल, इस प्रोडक्ट को टेस्ट करने के लिए मैंने यहाँ पे कलर्ड वाटर का इस्तेमाल किया है। ऑलमोस्ट हंड्रेड एमएल का पानी जो है वो मैं इस पर डाल रही हूँ, बट आप देख सकते हैं पानी को ये बहुत आसानी से और बहुत जल्दी जो है वो सोख ले रहा है। इनफैक्ट सोखने के साथ साथ उतनी ही आसानी से ब्रेस्ट पैड जो है वो पानी को ड्राई भी कर दे रहा है। यहाँ पे मैं आपको टिश्यू पेपर से दिखाती हूँ। ये देखिए टिश्यू पेपर में पानी जो है वो बिल्कुल भी इकट्ठा नहीं हुआ है, जो कि इसका best पार्ट है। साथ ही साथ ब्रेस्ट पैड की जो पीछे का एरिया होता है वो भी बिल्कुल ड्राई है। आई मीन टेप वाला साइड भी बिल्कुल ड्राई है, वहाँ पे भी पानी जो है वो बिल्कुल भी इकट्ठा नहीं हुआ है। तो आइए देखते हैं कि जो पानी हमने डाला था उसका हुआ क्या है। तो वेल यहाँ पे आप देख सकते हैं पानी जो है वो बिल्कुल जेल के फॉर्म में कन्वर्ट हो गया है, जो कि इसका best पार्ट है। इससे होता क्या है, इससे लीकेज बिल्कुल नहीं होता, जो कि मदर्स के लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है।
सो, दोस्तों ये था आज का वीडियो luvlap के Disposable ब्रेस्ट पैड के बारे में, जिसने मेरी नर्सिंग की जर्नी को बहुत आसान कर दिया। एंड लास्ट में मैं आपको बोलना चाहूँगी कि अगर आप अपने लिए एक ब्रेस्ट पैड ढूंढ रहे हैं तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। आपको ये ब्रेस्ट पैड कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको आज के वीडियो से रिलेटेड या टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कॉमेंट करके कभी भी पूछ सकते हैं। अगर आपको ये ब्रेस्ट पैड खरीदना है तो ये अमेजॉन पे अवेलेबल है, साथ ही साथ ये luvlap के साइट पे भी अवेलेबल है। दोनों का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया, इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। एंड दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। मैं इसी तरह की वीडियोस आपके लिए बनाती रहती हूँ। तो इसी के साथ दोस्तों मैं अमृता आज का वीडियो ख़त्म करती हूँ और मैं मिलती हूँ आपको अपने अगली वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन एंड टिप्स के साथ। तब तक के लिए दोस्तों happy parenting and bye bye.